नमस्कार सियासत की बात के साथ मैं हूँ शेखर त्रवेदी आथ सियासत की बात में धर्मांतरण के मुद्दे पर होगी चर्चा समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर जो धर्मांतरण हुआ ही नहीं उस पर हंगामा इतना क्यों हुआ साथ ही बात होगी यूपी के हैदरावाद में हैदरावाद के सांसत असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी के एंट्री की ओवैसी की पार्टी का यूपी में आने का मतलब क्या है यूपी की सियासत पे इसका कितना असर पड़ेगा इसकी परताल होगी शुरू करते हैं सियासत की बात जिस मुद्दे पर आरोपों के तीर चले जिस मुद्दे को लेकर संसत तक्ट में शोर गुंजा असल में वो मुद्दा था ही नहीं जिहां बात यहां आगरा के कतित धर्मांतरन के मामले की हो रही है जिसे लेकर सामने आए राज्य अल्पसंख कायो के रिपोर्ट अपचोंका रही है यह रिपोर्ट बताती है कि आगरा में धर्मांतरन की पुष्टे नहीं हुई हाँ लालच देने की बात से इंकार नहीं किया गया है इन सब के अरावा रिपोर्ट में खुफिया विभाग के फेल होने पर भी मोहर लगाई गई जाच रिपोर्ट में खुफिया विभाग के अफसरों पर कारवाई की सिफारिश और कुछ संगठनों पर नज़र रखने की सिफारिश की गई है ताकि कोई लालच में न फसे यूपी अल्पसंग कायो के अधग शकील अहमद ने रिपोर्ट पेश करते हुए आरोप लगाया कि बीजेपी यूपी में माहौल खराब करने की कोशिश में लगी कि उन गरीबों मजलूमों जिनके पास बेसारों के लिए जिनके पास मकान नहीं था खाने को दो वक्त की रोटी नहीं थी उन्हें कुछ ऐसे लोग जो प्रदेश की अमन चैन को बिगारना चाह रहे थे उन्हों एक लालच के तहर धर परिवरतन को तो नहीं बताया लेकिन उन्हें लालच दी की बीपियल कार्ड आधार कार्ड आपका आईडी प्रूफ काम इंतिजाम करने जा रहे हैं और सेंटरल की गोवर्मेंट आपको बहुत जल्दी एक मकान देगी सिर्फ ये एक लालच थी इसी कुलिये के जो जाज रिपोर्ड वहां पहुची ये सरासर जूट पाया गया कि कोई धर्म परिवर्तन नहीं हुआ था और क्या कहना है इस मामले पर विजय बहादूर पाठख भार्ति जन्नता पाठी की प्रवक्ता आई सुनते हैं तो मुख्य मंत्री से लेके शूपाल यज satu तो जो बार बार कहते हैं कि भार्ति जन्नता पाठी के लोग मेरी घर वापसी करा दें या मेरा धर्म परिवर्तन करा दें धर्म परिवर्तन के जिस विवाद के विशे को ले करके ये पूरा कुछ हुआ जब वहाँ कुछ हुआ ही नहीं और ये सरकार का तम पर कह रहा है तो पर विवाद किस बाद का था अलब संग के कायोग ने कहा है अलब संग के कायोग के अभ विवेक तिवारी जुड़े हैं लखनाउ से विवेक मैं आपसे जाना चाहूंगा कि जिस तरीके से रिपोर्ट सामने आई है उसमें मौके की नजाकत और मौके की सियासत किस तरीके से इस्तमाल हुई है। ने दरसल महा कुछ हुआ ही नहीं है। वहीं से ये लाइन तै हो गई थी कि अगर कोई भी जार इजनसी चाहे वो पुलिस की हो चाहे वो सरकार इजनसी हो या गयर सरकार इजनसी हो जो भी समाज़वादी पार्टी से जुड़े हुई जनसी हैं उनकी लाइन क्या होगी ये संसद में तैय कर दिया था लोगसवा में तैय कर दिया था और तक्रीबन वही सारी चीजें राजी अलपस के कायोग की रिपोर्ट में दिखाई गई है कहा गया है कि धर्मान तरों नहीं हुआ था हाँ लालत जरूर दिया गया था और घूम फिरके फिर बात बीजेपी पर आ गई कि बीजेपी के लोग नरेंदर मोदी की सरकार चूंकि फेल हो गई है इसलिए बीजेपी के लोग साधिश कर रहे हैं कि किसी तरह से माहौल को खराब किया जाए और 2017 में इसका फायदा उठाया जाए तो इसमें तर्थ बहुत जादा तो नहीं दिख्या इस रिपोर्ट में हाँ सियासत की पूरी गुंजाईश इसमें रख दी गई है कि जो कुछ भी हो बीजेपी पर इसको थोपो बीजेपी को गहरो कहीं न कहीं और नरेद मोदी को इसके बहाने निशाने पर लिया जाए ज़्यादातर वक्त जो राज एलतसंग के कायों के चेर्में थे उनका इसी में भीता कि कि इस तरह वो बीजेपी पर हमला करें लेकिन इस पूरे मामले की जाच है उसके बारे में इतना ही कहा गया कि लालच दिया गया था ये कहा गया था कि आपका BPL कार्ड और APL कार्ड बनवा दिया जाएगा और उसके बाद आपको मकान मिल जाएगा केंसरकार की योजनाए है जो संगठन है उनके पीछे कौन लोग है बीजेपी की वो कौन से चेहरे है जो इस पूरी घटना के पीछे थे ये भी साफ नहीं हो पाया है तो अब पुलिस जो कारवाई कर रही है ये सो कर रही है लेकि राज अलपसंग के गायों की जो रिपोर्ट आई ये उसमें बहुत कुछ खास नहीं है बस इतना की सियासत इस पर हो सकती है और कहीं न कहीं बीजेपी को इस पूरे मामले पे घेरा जाए ये कोशिश जादा दि हैं लेकिन जो असल माजरा था वो पूरे इस रिपोर्ट से गायब दिखाई देता यानि अगर मुलायम सिंग ने जो बात संसर्थ के भीतर कह दी थी तो ऐसे में इस तरहे के आयोगों की उपस्थिती को लेकर भी सवाल उठेंगे मैं आऊंगा विवेक आपके पास वेदन मैं नहीं कहूंगा क्योंकि उसमें करवाई भी हुई थी और ये जो आप आयोगों की जो रिपोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं तो exactly मेरे पास अभी तक कोई खिट रिपोर्ट उसमें आई नहीं है और अगर उसमें आती है तो उसमें फिर उसके परिणाम को देखा जाए क्या रिजन रहा है और उसके अगर इसी रिपोर्ट है तो उसके बिचार करने की जरूरत है मनत्रन करनी की जरूरत है वहीं आग्रा के वेद नगर में रहे हैं लोगों का सच क्या है इससे लेकर जानकारी दे रहे हैं जी मीडिया समाधता विबेक पाठात आगरा में वेद नगर में हुए धरम परिवर्तन के मामले में कई लोगों ने और राजितिक पार्टियों ने खास सोर्सेस में रोटियां से की इसको मुद्दा बनाने की कोशिश की और कहा गया कि मीडिया ने भी इसको खुब अच्छी तरह से खेला लेकिन राजिया अलपसंक्या कायो की जो रिपोर्ट जो पेश होने जा रही है इसमें सूत्रों के अगर माने तो कहीं न कहीं इसमें ये तो माना गया है कि इसमें धरम परिवर्तन नहीं था लेकिन लोकल इंटेलिजेंस का जो फेलियर की बात आई है तो इसमें बहुत बड़ी लापरवाही लोकल इंटेलिजेंस की इस रिपोर्ट के माद्यम से पेश की जा रही है ऐसे में एक और बड़ा सवाल खड़ा होता है कि वेद नगर के अंदर जो लोक रह रहे हैं उन लोगों की जो मूल लिवास प्रमापत्र की बात हो रही थी वहाँ पर बताये गया था कि यूपे पुलिस की तरफ से एक कलकात तायक टीम बहजी गई थी जिसमें अभी तक इतने समय बीतने के बावजूद भी अभी तक रिपोर्ट पेश्ट नहीं की जा सकी है ऐसे में ये भी माना जा रहा है कि जो अंजान लोग चुंकि उनके उपर जो बात हो रही थी कि ये लोग बंगलादेशी हो सकते हैं और हमारे खुद के जी मीडिया के कैमरे के सामने भी कई लोगों ने वहाँ वेद नगर के बस्तिक लोग है रहते हैं उन्हों ने ये भी माना कि उनके पिता और उनके बश्पन में बंगलादेश से ही हिंदुस्तान आये थे लेकिन अब जो रिपोर्ट राजजय अलप संक्या कायोग जो बेज रहा है उससे कई सारे आयम सवाल कड़े होते हैं कि आकिरकार बंगलादेशी मुद्दे पर यूपे पुलिस की खामोशी क्यों रही साथी साथ अगर जो लोग इस पर रोटिया सेक रहे थे मामले को लेकर आयराजल अलप संक्या कायोग के रिपोर्ट के बाद कई सवाल खड़े हो रहे हैं सवाल बढ़ा ये कि रिपोर्ट के जरिये सारा ठीकरा खोफिया विभाग पर फोने की तैयारी है अगर नहीं तो फिर नागरिक्ता को लेकर पुलिस रिपोर्ट को सामने क्यों नहीं लाया जा रहा है सवाल ये भी उठता है कि यूपी की हदों में रहने वाले लोगों को लेकर क्या पूरी तरह से जांच परताल की गई है आकर कैसे ये लोग सियासत का मोहरा बन गए तो शासन और पुलिस क्या कर रहा था क्या राज्य अल्प संख्य कायोग ने अपनी जांच में इन लोगों की भूमिका राश्क्रियता और आठ दिसंबर को दिये गए उनके बयानों की भी परताल की है या फिर सीधे सरकार का चहरा बचाने की कोशिश हुई है एक बाद फिर से रुक करेंगे लखनव का हमारे सयोगी विवेक तिवारी समय हमारे साथ जुड़े हुए है पिवेक मैं आपसे जाना चाहूँगा कि जिस तरीके की रिपोर्ट अल्पसंका कायोग की तरफ से आई है मैं आपसे जाना चाहूँगा कि जिस तरीके की रिपोर्ट आई है उसके बाद ऐसे आयोगों के ओचित के ऊपर भी सवाल उठेंगे कि इनका उचित क्या रहना चाहिए, अस्तित्व रहना चाहिए, नहीं रहना चाहिए, क्योंकि जो बात मुलायम सिंग ने कह दी, संसत के अंदर, अगर वही लाइन लेनी थी, बगैर तठ्थ्यों के, तो फिर आप सामने क्यों आए, और जिस तरीके से आपने बताया कि सियासत के लिए सारे खड़की दरवाजे खोल के रखे गए हैं, ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश का पुलिस मैकमा, इंटेलिजन्स डिपार्टमेंट ये सिर्फ गरीत की जोरू की तरह हैं, जिसको बंदूग की नोक पर कोई भी अगव तो ये बात काफी हद तक सही भी है कि ये सब कुछ हो गया, परस्य बढ़ गए, तैयारी हो गई, हमनकुंड लग गए, पचास परिवारों को लोग एक जगे पर आके गठा हो गए, और इंटेलिजन्स, लोकल इंटेलिजन्स को पताई नहीं चला कि क्या हो रहा है, ये बा जारा मसला नहीं है, इस बिल्दू पर हमजाश नहीं कर रहे थे, ये केंद का मसला है, और उनके पास तमाम तरह के कार्ड हैं, अब वो लोग अगर बांगलादेश के रहने वाले हैं, तो यहां उनके कार्ड कैसे बन गए, आई कार्ड कैसे बन गए, मदाता पहचान पत्र कैसे बन गए, इसकी भी जाच होनी चाहिए अगर ये बात सही है कि वो बांगलादेशी है, एक महत्कुन बात जो उठाई गई, वो उसका खिर करना जरूरी है, कि रिपोर्ट की सस्तुती में ये कहा गया है, कि जो गरीब तबके के लोग हैं, वो आसानी से लालच में आ ज जाएं, लेकिन सवाल ये है कि ये काम करेगा कौन, गरीब तबके के जो मुसल्मान हैं, उनको तरकी पर किरा पर ले कौन जाएगा, उनको बेरोजगार कौन देगा, उनकी इस थित्यों को ठीक कौन करेगा, ये काम किसका है, इस बारे में कुछ नहीं कहा गया है, निश्यत जाएदारी कौन लेगा, अगर गरीब तबके के लोग हैं, तो उनकी बेहतरी के लिए काम कैसे किया जाएगा, अल्पसंग कायोग ने इस पर कुछ नहीं कहा, ये ही सबसे बड़ा सवाल है, और शायद ये बज़ए भी है, कि किसी भी गरीब तबके के लोग हों, किसी भी म मैं चाहूंगा कि जितनी बहस मुबाइसा इस पूरे मुद्दे पर हो चुका, जिन लोगों का नुकसान हुआ या जिन लोगों को पुलिस का टॉर्चर भी जहलना पड़ा, अगर ये सब कुछ हुआ ही नहीं था, तो फिर उसकी भरपाई कौन करेगा? जो कि हुआ की बात जहां तक है, तो इतना तो रिपोर्ट में कहा गया है, कि लालच दिया गया था, कि आपको मकान दे देंगे, ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, और सी बहाने उनको मंदप में लाया गया, अब वो कितने गुमराह किये गए, या कितनी साजिश थी, ये क जारवाई क्यों नहीं की गई, क्यों नहीं उनके खिलाब पावंदी लगाई जाती है, या उनके नाम सामने लाया जाते हैं, अगर वाकई में संग या बीजेपी से जुड़े हुए लोग इसके पीछे हैं, जरूर उनके नाम भी सामने आने चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ न जांच किस बात की हुई है, और ऐसे घटनाओं को रोकने के लिए सिफारिशे तो बहुत की गई हैं, लेकिन इस घटना में ही अगर सक्त कारवाई की जाए, कई में अगर बीजेपी या उससे जुड़े हुए संगठल इसके पीछे हैं, तो क्यों नहीं उनके खिलाब जा रहा है, या सिर्फ ये बात गुमरा करने के लिए, इधर उदर की सियासत करने के लिए की जा रही है, ऐसे बहुत से सवाली रिपोर्ट छोड़ जाती है, बयानवाजी और सियासत जादा हो रही है दोनों ही तरफ से, लेकिन जो असल मसला है, गरीब तपकी के लोगों क बेतरी के रास्ते पर ले जाने का, उसका ना कहीं जिक्र है इसमें और ना उसका कोई रास्ता दिखाया गया है। उस वोट बैंक पर असर पाने के आशंका है, जिसके दम पर इन दोनों दलों की सियासर चलती है। इसमें वाली OVC की पार्टी के लोग यूपी में जनाधार बढ़ाने के लिए एक बड़े अभियान में जूटे हैं। खबर है कि OVC की पार्टी जैभीम और जैमीम के नारे के साथ यूपी के सियासत में दलित और मुस्लिम वोट बैंक को सादने की कोशिश में हैं। और इसके लिए पार्टी का बड़े पैमाने पर सदस्ता अभियान शुरू होने वाला है। यूपी के 25 जिलो जिसमें मुझदफर नगर, लखनव, गाजियबाद, मेरट, बुलंदर शहर, मुरदवाद, रामपूर, गुरकपूर, महराजगंच, आजमगर और कानपूर जैसे जिले शामिल हैं। वहाँ पार्टी का संगठन पहले से ही एक्टिव है। अब इनका लक्ष 44 और जिलो में कम से कम 500-500 सक्रिय कारेकरता तयार करने का है। मुस्लिम और दलित बहुल इलाकों में पार्टी के इनता बैटकों के जरीए अपनी पैठ मजबूत करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ फरवरी से यूपी यूनिट के लिए पार्टी के एक वेब पॉर्टल भी लॉंच हो रहा है जिस पर आउनलाइन सदस्ता अभियान चलाये जाएगा। AI MIM ने यूपी में अपनी जड़े मजबूत करने के लिए धुआधार बैटकों की रणनीती भी बनाई है। खबर है कि इसकी फशुरुआत 12 फरवरी को महराजगन से होगी जिसमें पार्टी के विधायक सेयद अहमत पाशा कादरी मौजूद होंगे। इसके बाद 12 मार्च को बरेली में रैली होगी जिसमें खुद अजदुदीन ओवैसी हिस्सा लेंगे। ओवैसी की रैलियों का कारेकरम 15 मार्च को इलहबाद और 22 मार्च को मुरदाबाद में भी तैय किया गया है। यूपी में तक्रीबन 18 पिसदी मुसलिम और लगवग 22 पिसदी दलित वोटरों पर सीधा प्रभाव कायम करने की एक कोशिश यकीनन 2017 की चुनावे जंग को दिलचस्प बनाने में एहम भूमी का अदा करेगी। लेकिन सवाल ये कि यूपी में धर्म आधरित सियासत का इतिहास क्या वाक कई ओवईसी किस कोशिश को काम्याब होने देगा। बिरो रिपोर्ट जी मेडिया AIMIM के अध्धक्ष और सांसद असदोद दुन ओवईसी ने पहले से ही यूपी में अपनी जड़े मजबूत करना शुरू कर दिया था। इसके तेट ओवईसी ने आजमगड के जिले के संजरपूर गाओं को गोध लिया है। साथ ही जिला एकाई भी गठित कर दी है। अलप संख्यक वोटरों को अपने पाले में करने के लिए पार्टी केडर ने अभियान भी शुरू कर दिया है। अलाकि अभी भी आजमगड के अलप संख्यकों में वोगाईसी को लेकर बहुत ज़्यादा उत्सा नहीं दिखा हा है। लोगों के राए मिली जुली। तो हो रहा है उनका काम लोग कर भी रहे हैं। और फेस्बूक बगरा में हम देखते रहते हैं कि काफी लोग उनको पसंद करते हैं। और शायद उनको बेस्ट परलिमेंटेरियन का खताब बगरा भी मिला है। कुछ इस तरह की जानकारी मिला है। लेकिन बहुत परभा उत्तर परदेश में पढ़ेगा, यह मैं नहीं समझ पा रहा है। लेकिन यह कि उनको लोग पसंद करते हैं, इसमें कोई दो रहा हैं। उसका असर यह पड़ेगा, समपर्दाइक ताक्ते डोनों साइट से हो जाएंगे, स्रकुलर्ट प्राटी कंजोर पर जाएंगे, यही उनके लड़ाने से असर पड़ेगा, कि उसमें भाजपा का फाइदा हुआ। उसमें कोई बहुत जादा असर तो नहीं गाल पाओ, यही उनके लगाएद पक ज़रूँ शायदा कर देए। OIC की पहचान विबादत बयान देने वाले नेता के तोर पर ही ज़्यादा रही है, जिसके चलते वो भगवा ब्रिगेट के लगातार निशाने पर भी रहे हैं, जाहिर है, यूपी में OIC के आने से धार्मिक धुरूई करनल की सियास्त और तेस होगी, जिसे मुस्लिम धर्म पॉलिटिक जो है, वो एक हल्दी ट्रेंड नहीं रहा है, और यूपी में भी इस किसम की पॉलिटिक को आम तोर पर आवाम पसंद नहीं करती है, और जो भी पार्टी माइनॉरिटीज के और आम आवाम के मसायल को हल करेगी या हल कर रही है, जाहिर जी बात है, लोगों का मज़ब की बुनियाद पर सियासत जो है, एक सेकुलर हिंदुस्तान में नहीं होनी चाहिए, और सीधे रू करेंगे लखनों से विवेक तिवारी हमारे साथ जुड़े हुए हमारे समधाता, विवेक आप लगातार जमीनी हकीकत को देखते हैं उत्तर प्रदेश में, मैं आ देखें, उनकी दिल्चस्पी उत्तर प्रदेश की सियासत में हो नहीं हो, लेकिन कई न कई वो अपना वोट बैंक बढ़ाना चाहते हैं, और जिस तरह की राजबीत ही वो करते आएं, हो सकता है, एकार सीटे उत्तर प्रदेश में निकल जाएं, लेकिन इससे ज्यादा का स प्रदेश कोप यहां नहीं है, विजाज यूपी का दूसरे तरह का है, जैसा अभी खालीद रशीद फिरंगी महली भी कह रहे थे, यूपी में इस तरह की पॉलिटिक्स नहीं चल सकती, हिंदू महासभा को एक विधायक जिता हुए हमें लगता है, अरसा हो गया होगा, औ तो इसकी संभावना ज्यादा लगती नहीं, यहां इतना जरूर है कि तमाम कुछ मुस्लिम तंजीमें हैं जो उनके टच में है, संजरपुर को उन्होंने गोद बिया है, वही गाम है जहां कि लड़के बटला हस इंकाउंटर में मारे गए थे, और इसको लेकर आज भी वि अगर उनकी निगाह है तो अभी भी बियस पी सबसे बड़ी दावेदार हो, बियस पी को छोड़के OASI के साथ दलित उत्तरपदेश का जाएगा, यह कहना भी मुश्किल है, दलित तो क्या मुसल्मान भी उनके साथ चला जाएगा तो बड़ी बात है, उत्तरपदेश में उसमें नहीं लगता कि उनकी गारी बहुत चल पाएगी उत्तरपदेश के अंदर, बहुत शुक्रिया विवेक इन जानकारियों के लिए इस चाचा के लिए, तो जिस तरह से OASI अपनी उमीद के साथ उत्तरपदेश में दाखिल हो रहे हैं, दरसल उत्तरपदेश का मिजा पढ़िया होता, तो बेहतर होता, वरना जनता दो हजार सत्रा में अपना फैसला सुनाएगी, ये तैय है, इस बुलेटन में इतना है, नमस्कार.